Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ न्यू vaccancy के बारे में। तो ये आपकी एम्स की वैकेंसीज रहेंगी और norcet का आपका ये एग्ज़ाम रहेगा, nursing officer recruitment common eligibility test NORCET six. तो इसका बहुत ही लोगों को वेट था और इसकी नोटिफिकेशंस आउट हो चुकी हैं, तो इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे क्या कौन कौन इसके लिए एलिजिबल है और कब तक इसके फॉर्म फिल करे जाने हैं, क्या इसकी examination scheme रहेगी, क्योंकि इसकी examination scheme चेंज हो चुकी है। तो ये सारी डिटेल में हम बात इस वीडियो में करेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। इस वीडियो में आपको शॉर्ट व्यू दिया जाएगा कि क्या क्या इसमें आपका होने वाला है, कैसे कैसे आपने क्या क्या करना है। तो ये आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन है norcet सिक्स का, और यहाँ पे आप देख सकते हो eligibility criteria, essential qualification आपकी क्या रहेगी। बीएससी नर्सिंग वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं और जीएनएम वाले भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का, तो वो इस vaccancy के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट आपकी जो नॉर्मल एटीन टू थर्टी ईयर्स जो है एज लिमिट रहेगी और अकॉर्डिंग टू आपकी कैटेगरी आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी। तो एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए थ्री थाउजेंड आपकी फ़ीस रहेगी, एससी एसटी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए ट्वेंटी फोर हंड्रेड आपकी फ़ीस रहेगी और पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए कोई फ़ीस नहीं रहेगी। और फ़ीस का जो इसका माध्यम है, आप जो है ऑनलाइन फ़ीस सबमिट करवा सकते हो, डेबिट कार्ड के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू आप जो है इस फ़ीस को सबमिट करवा सकते हो। और मेन क्या है इसका, जो एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं जो एग्ज़ाम में अपीयर होंगे उनकी फ़ीस कुछ टाइम के बाद जो है रिफ़ंड हो जाएगी, जो आपकी ट्वेंटी फोर हंड्रेड फ़ीस रहेगी वो रिफ़ंड हो जाएगी। और आपका सी बी टी कब होगा norcet का, जो तो चौदह अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर को आपका सी बी टी होगा और सेकंड स्टेज आपकी होगी फिफ्थ मई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर को। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं, यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कैसे कैसे आपने ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है। तो आपने एम्स एग्ज़ाम की साइट पे जाके वहाँ पे आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ से आप जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। वहाँ पे आपकी जो है जनरल सी डिटेल्स आपको फिल करनी है, फ़ोटोज़, अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, आप, आपकी फ़ोटो, आपके थंब प्रिंट एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें फिल करनी है, फ़ीस पेमेंट करनी है। तो ये आपका जो है क्राइटेरिया रहेगा। इस पे मैं एक न्यू वीडियो बना दूंगी कि कैसे कैसे आपने फॉर्म फिल करना है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं एज रिलैक्सेशन आप यहाँ पे देख सकते हो, जिसको एज रिलैक्सेशन चाहिए होगी तो वो यहाँ पे आ, है कॉलम जहाँ पे आप देख सकते हो। तो मेन हम बात करते हैं एग्ज़ामिनेशन पैटर्न और स्कीम की। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि थोड़ा सा चेंजेस इसमें हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो norcet आपका प्रीलिम होगा, norcet आपका मेन होगा। <coughs> सॉरी, स्टेज वन norcet वन होगा आपका, जो कि चौदह अप्रैल को होगा। तो examination scheme क्या रहेगी, जो norcet आपका फर्स्ट होगा, प्रीलिम होगा, वो आपका क्वालिफाइंग होगा। तो इसमें क्या होगा, कैंडिडेट जो क्वालिफाई कर जाएंगे उनको स्टेज टू के लिए बुलाया जाएगा। तो NORCET prelim will not be use to describe merit rank, ये कोई मेरिट रैंक नहीं डिस्क्राइब करेगा, ये फाइनल सिलेक्शन में कोई रोल नहीं करेगा। ये आपका जो है मेन में एग्ज़ाम देने के लिए ही एलिजिबल होगा। अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपको मेन का एग्ज़ाम देने के लिए आप एलिजिबल होंगे। ड्यूरेशन आपकी नाइन्टी मिनट्स रहेगी, मतलब आधा घंटा आपका जो है एग्ज़ाम का टाइम रहेगा, हंड्रेड आपके क्वेश्चंस रहेंगे। तो ट्वेंटी जो एमसीक्यू होंगे वो जनरल नॉलेज के होंगे, एप्टीट्यूड्स के होंगे, और एटी क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट रिलेटेड होंगे, मतलब नर्सिंग के आपके क्वेश्चंस एटी होंगे, और वन थर्ड आपकी जो है नेगेटिव मार्किंग रहेगी। तो मेन क्या है इसमें, तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं आपका जो है क्वेश्चन पेपर होगा वो फाइव पार्ट में डिवाइड होगा। ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के सॉरी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स की जो है फाइव सेक्शन आपके होंगे। तो इसमें आपको क्या होगा, जो ईच सेक्शन होगा, हर एक सेक्शन होगा वो आपका लिमिट होगी उसकी टाइम की कि कितने टाइम के लिए वो ओपन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है examination will be submitted automatically, आपका ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा examination. Each section will appear one by one duration the ninety minute duration at the time only. तो नब्बे मिनट में क्या होगा आपका, जैसे पांच सेक्शन होंगे तो एक सेक्शन आपका ओपन होगा, उसके आपके आंसर करोगे, उसके बाद आपका जो है नेक्स्ट सेक्शन ओपन होगा। तो ये आपका जो है थोड़ा चेंजेस है। और यहाँ पे जो है सेकंड वाला पॉइंट है, इसमें ये लिखा है कि there will be sequence, sequence होगी in which each section will be enable to view answer question, access to visible, active part to view, answer will be disable after lapse of set duration and next section will be automatically activa-, activated, visible and so on. ये आपके पास ऑप्शंस वहाँ पे होंगे क्वेश्चन से रिलेटेड, और आपके फाइव सेक्शन में होगा और ईच सेक्शन आपका जो है एक ही टाइम पे ओपन होगा, उसी के आपने आंसर देने हैं। तो ये आपका जो है रहेगा। और norcet टू है, इसमें क्या होगा, इसमें भी सेम ही है, तो ड्यूरेशन आपकी नाइन्टी मिनट की रहेगी, हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे और हंड्रेड ही आपके जो है सिलेबस रिलेटेड होंगे, मतलब नर्सिंग के आपके क्वेश्चंस होंगे। वन थर्ड आपकी जो है नेगेटिव मार्किंग होगी और फाइव सेक्शन में डिवाइड होगा। एटीन मिनट का एक सेक्शन आपका होगा और ट्वेंटी इसमें क्वेश्चंस होंगे। तो इसमें भी सेम ही आपका रहेगा, बट इसमें जो है नर्सिंग का ही आपका सिलेबस रहेगा, ऑल नर्सिंग का ही सिलेबस रहेगा। और इसकी जो है वैकेंसीज हैं उसको वो आपकी जो है ऑनलाइन जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे मेंशन हो जाएंगी कि कितनी कौन से एम्स में एम्स की वैकेंसीज हैं। तो जब भी वो रिलीज़ होती हैं वैसे ही मैं आपको वीडियो के थ्रू बता दूँगी। तो ये आपका रहेगा। इसके बाद आप देख सकते हो कि कहाँ कहाँ की आपको वैकेंसीज मिलने वाली हैं। तो चौदह जो एम्स हैं उनकी आपको वैकेंसीज मिलेंगी, लेकिन इसमें अपडेट भी हो सकती हैं, अदर एम्स की भी हो सकती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो any other institute hospital not include in the above list may also be include after closing date of application. Application की क्लोजिंग डेट से पहले पहले ही अगर इंक्लूड होना होगा कोई हॉस्पिटल, वहाँ की वैकेंसीज भी इंक्लूड हो जाएंगी। Vacancy in participating institute hospital will be reported in due course of time before last date of closing of application. तो इम्पॉर्टेंट क्या रहेगा, as per decision fourth meeting of CBI held twenty seven July two thousand nineteen, eighty seat will be reserved for female. Eighty twenty का रेशो रहेगा, एटी सीट जो है फीमेल के लिए और ट्वेंटी सीट जो है मेल कैंडिडेट के लिए रहेंगी। तो ये आपकी जो है vaccancy की डिटेल है। अगर आपको कोई अदर डिटेल चाहिए होगी तो आप जो है मुझसे पूछ सकते हो, कमेंट में पूछ सकते हो। मेन बात है कि एप्लीकेशन आप कब से स्टार्ट कर सकते हो, तो आपके जो है ट्वेंटी सिक्स टू मतलब पिछले कल से आपके स्टार्ट हो सक हो गए हैं, छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो गए हैं और सतारह तीन दो हज़ार चौबीस तक आपके रहेंगे पाँच बजे तक। और उसके बाद करेक्शन का टाइम आपको अठारह मार्च को मिलेगा। आ, लेकिन आ, इसमें मेन बात ये रहेगी कि आपने जो है आ, जल्दी से जल्दी आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देने हैं ताकि आपको जो वो vaccancy मिल सके, सॉरी आपको वो एग्ज़ामिनेशन सेंटर मिल सके जो आपने अप्लाई किया है, क्योंकि बाद में आपको एग्ज़ामिनेशन सेंटर नहीं मिलता है। तो ये इम्पोर्टेंट है। आपको पता ही होगा कि आपने फॉर्म फिल करना है तो आपने देर नहीं करनी है, आपने जल्दी से जल्दी इस फॉर्म को फिल कर देना है ताकि आपको अपना सिटी चॉइस मिल सके। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। अदर इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल सके। Thanks for watching.